Hello friends, I am Anwesha and welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग इंग्लिश प्रैक्टिस करने वाले हैं LIC assistant mains के लिए। और दोस्तों, आने वाले महीने से मैं अनअकैडमी पर भी रहूंगी। यूट्यूब पे जैसा वीडियो चल रहा है वैसे वीडियोस चलते रहेंगे और अनअकैडमी पर भी मैं फ्री वीडियोस लाऊंगी और अनअकैडमी प्लस पर भी मैं रहूंगी। अगर आप लोग अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप मेरा कूपन कोड Anwesha यूज कीजिए, आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। और दोस्तों, इस अनअकैडमी प्लस में आपको सिर्फ मेरे वीडियोस नहीं, आपको और भी अच्छे अच्छे टीचर्स के वीडियोस मिलेंगे और ये सब लाइव क्लासेस होंगे। मैं अनअकैडमी प्लस में एक स्ट्रक्चर्ड क्लास लाऊंगी जहां पर मैं IBPS clerk mains के लिए क्रैश कोर्स लाऊंगी इंग्लिश का, ओनली इंग्लिश का। और उसके बाद SBI PO 2020 के लिए भी मैं कोर्सेस लाऊंगी जहां पर मैं बेसिक टू एडवांस लेवल का इंग्लिश में करवाऊंगी, ठीक है। और मेरे अलावा आप दूसरे टीचर्स, अच्छे टीचर्स के भी वीडियोस देख पाओगे, उनके लाइव क्लासेस अटेंड कर पाओगे, जैसे कि Ankush Lamba sir for reasoning, Akanksha ma'am for reasoning, topic study के टीचर्स के क्लासेस आप अटेंड कर पाओगे, वाईफाई स्टडी का आप मॉक टेस्ट लगा पाओगे। सब कुछ इंक्लूडेड है इस प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर। और आप कपिल काटपाल सर का भी बैंकिंग अवेयरनेस और करंट अफेयर्स आप देख पाओगे, ठीक है। उनका भी लाइव क्लासेस चलता रहता है, ओके। तो ये सब कुछ है अनअकैडमी प्लस के अंदर। मतलब ऐसा है कि आप एक बार सब्सक्रिप्शन लोगे और आप अनलिमिटेड वीडियोस देखोगे, अनलिमिटेड लाइव क्लासेस अटेंड करोगे और मॉक टेस्ट भी लगाओगे। तो अगर आप लेना चाहते हो सब्सक्रिप्शन तो मेरा कूपन कोड आप Anwesha जरूर यूज करना, इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। आप अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल में, या फिर आप उनके वेबसाइट में जाकर भी आप अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे मेरे आने वाले वीडियोस के। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में bank exam related important book list का लिंक दिया गया है, उसको भी आप जरूर चेक करें।
तो चलिए दोस्तों, हम पहले ये Parajumble सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए A B C D E 5 statements दिए गए हैं, इसको आपको अरेंज करके एक पैराग्राफ बनाना है। तो पहले स्टेटमेंट्स का मतलब समझ लेते हैं। Requiring government permission to build a temple, mosque or church could lead to claims of bias. इसका मतलब कि अगर हमें गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़े मंदिर, मस्जिद या चर्च बनाने का, तो फिर उसमें क्लेम्स ऑफ बायस हो सकता है। क्लेम्स ऑफ बायस का मतलब ये है कि लोग क्लेम करेंगे कि गवर्नमेंट बायसनेस कर रहा है, क्योंकि अगर टेम्पल बनाने के लिए अगर परमिशन लेना पड़े तो हिंदू लोग बोलेंगे कि बायसनेस हो रहा है, हमें टेम्पल बनाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। सिमिलरली अगर मॉस्क बनाने के लिए अगर परमिशन लेना पड़े तो ऐसा मुस्लिम्स लोग कहेंगे, and similarly for church Christians लोग कहेंगे, ठीक है। तो ये इसे कहते हैं क्लेम्स ऑफ बायस।
Religion in India, especially Hinduism, is pretty decentralized, and if the court is worried about devotees being cheated by fraudsters making a quick buck, there may be no quick fix solution. इसका मतलब ये है कि इंडिया में जो रिलीजन है, धर्म है, और स्पेशली हिंदुइज्म जो है वो प्रिटी डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब कि सेंट्रलाइज्ड वो नहीं है, फैला हुआ है, ठीक है। और अगर कोर्ट इस बात से चिंतित है कि डिवोटीज, डिवोटीज मतलब क्या, भक्त, डिवोटीज मतलब भक्त, कि जो भक्त हैं उन्हें चीट किया जा रहा है, फ्रॉडस्टार्स उन्हें चीट कर रहे हैं। फ्रॉडस्टार्स मतलब क्या, जो फ्रॉड करते हैं, फ्रॉडस्टार्स उन्हें चीट कर रहे हैं, making a quick buck, quick buck मतलब इजीली पैसा कमा रहे हैं उनसे। There may be no quick fix solution, तो इसका कोई फिक्स्ड, इसका कोई जल्दी इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता, इसका कोई फिक्स सोल्यूशन नहीं है। If SC is worried, SC मतलब Supreme Court, if SC is worried about how donations are spent and tax evasion is happening, that is a different matter. अगर सुप्रीम कोर्ट इस बात से चिंतित है कि डोनेशन कैसे किया जा रहा है और कैसे टैक्स इवेशन मतलब टैक्स को इवेट करना मतलब टैक्स ना पे करना, ठीक है, टैक्स को एस्केप करना, इवेशन मतलब एस्केप, टैक्स एस्केप करना, कि डोनेशन कैसे पे कैसे दिया जा रहा है और टैक्स को कैसे एस्केप किया जा रहा है, तो वो तो एक अलग ही बात हो गया, ठीक है। अगर इस बारे में चिंता है सुप्रीम कोर्ट का तो वो तो एक अलग ही विषय हो गया, अलग ही टॉपिक हो गया। ओके, लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन का मतलब होता है लॉ, ठीक है, law. A legislation requiring all entities running religious institutions to register with state government should be enacted and this information can be passed on to tax authorities. एक लॉ ऐसा बनाना चाहिए कि सारे जितने एंटिटीज है जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस रन करे, एंटिटीज मतलब क्या होता है दोस्तों, एंटिटीज मतलब होता है अथॉरिटीज या कोई ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। सारे जो ऑर्गेनाइजेशन है जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन रन कर रहे हैं, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन मतलब टेम्पल, मॉस्क या चर्च, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, तो उनको अपना रिलीजियस इंस्टीट्यूशन जो है वो रजिस्टर करना होगा स्टेट गवर्नमेंट के पास, और एंड this information, और ये इंफॉर्मेशन टैक्स अथॉरिटी को पास किया जाएगा, ठीक है। Going to temple run by private management और private trust is a devotee's prerogative. इसका मतलब ये है कि प्रीरोगेटिव का मतलब होता है दोस्तों राइट, मतलब हक, हक, और यहाँ पर जो मतलब हो रहा है वो है आपका चॉइस, ठीक है। मतलब प्राइवेट मैनेजमेंट द्वारा, प्राइवेट किसी ट्रस्ट द्वारा चलाए जाने वाले मंदिर में डिवोटीज का जाना तो उस डिवोटीज का खुद का चॉइस है कि वो जाए या ना जाए, ठीक है। तो ये है आपका टोटल पूरा कंप्लीट पैराग्राफ। तो इस पैराग्राफ को देखिए आप कैसे इसको मतलब अरेंज करेंगे। ओके, तो देखिए दोस्तों आप किस स्टेटमेंट से आपको स्टार्ट करना चाहिए, आपको ऐसे स्टेटमेंट से स्टार्ट करना चाहिए जो कि इस पूरे जो पूरा पैराग्राफ का जो थीम है उसको इंट्रोड्यूस करे। ओके, ओके, देखिए अगर आप फर्स्ट स्टेटमेंट से स्टार्ट करते हैं, requiring government permission to build up temple, mosque और church could lead to claims of bias. यहाँ पर क्या हो जाता है दोस्तों, अगर फर्स्ट स्टेटमेंट से स्टार्ट करें तो हमें ऐसा लगता है कि अचानक से क्यों ये टेम्पल, मॉस्क और चर्च बनाने के परमिशन के बारे में बात कर रहा है, अचानक से ऐसा क्या हो गया कि इस परमिशन के बारे में बात किया जा रहा है, हमारे पास कोई इंट्रोडक्शन नहीं है, तो इसलिए इससे हम स्टार्ट नहीं कर सकते। Okay, second statement, Religion in India, especially Hinduism, is pretty decentralized, and if the court is worried about devotees being cheated by fraudsters making a quick buck, there may be no fixed solution. इससे हम जरूर स्टार्ट कर सकते हैं। थर्ड वाला स्टेटमेंट देखिए, if Supreme Court is worried about how donations are spent and tax evasion is happening, that is a different matter. यहाँ पर देखिए how donations are made, किस डोनेशन के बारे में बात किया जा रहा है इसके बारे में यहाँ पर कोई इससे पहले कोई चर्चा नहीं, इसलिए आप यहाँ पर सी से स्टार्ट नहीं कर सकते। देखिए डोनेशन बहुत तरीके का होता है। डोनेशन कभी कभी हम डोनेशन कोई एनजीओ को करते हैं, कभी कभी डोनेशन स्कूल या कॉलेज को किया जाता है, ठीक है, स्कूल या कॉलेज को किया जाता है, फिर मंदिर या मस्जिद को किया जाता है। तो डोनेशन बहुत तरीके का होता है, लेकिन कौन से डोनेशन के बारे में यहाँ पर बात किया जा रहा है उसके बारे में कोई चर्चा नहीं है, इसलिए इससे आप पैराग्राफ को स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। ओके, फोर्थ वाला देखिए, a legislation requiring all entities running religious institutions to register with state government should be enacted and this information can be passed on to tax authorities. इससे भी स्टार्ट हो सकता है। ओके, अब देखिए फिफ्थ वाला देखिए, going to a temple run by private management और private trust is a devotee's prerogative. यहाँ पर बात ये आ रहा है कि टेम्पल प्राइवेट मैनेजमेंट या प्राइवेट ट्रस्ट में, प्राइवेट ट्रस्ट द्वारा रन किया गया टेम्पल में जाना एक डिवोटी का अपना चॉइस है। इस बारे में हम बात क्यों करें, ज़रूर पहले कुछ हुआ है जिसके वजह से हम ऐसा बोल रहे हैं कि ये तो डिवोटी का अपना चॉइस है, इस पर हम क्या कर सके, ठीक है, ज़रूर पहले कुछ हुआ है इसलिए हम ऐसा बात कह रहे हैं, तो ये भी स्टार्ट नहीं हो सकता इसे। तो स्टार्ट या तो आप बी से कर सकते हो या फिर आप डी से कर सकते हो। अब देखो बात ये है कि बी में क्या है, बी में पहले ही रिलीजन के बारे में एक रिलीजन के बारे में एक आपका इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है कि इस हिंदुइज्म जो रिलीजन है स्पेशली वो डिसेंट्रलाइज्ड है, और इसलिए अगर कोर्ट इस बारे में चिंता करता है कि डिवोटीज को चीट किया जा रहा है मंदिर द्वारा, तो इसका कोई फिक्स सोल्यूशन नहीं है, कोई क्विक इसका सोल्यूशन नहीं है, इसमें एक इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है। लेकिन फोर्थ ये वाला डी वाले में देखो पहले ही लॉ का बात किया जा रहा है, ठीक है, पहले ही लॉ का बात किया जा रहा है कि ऐसा एक लॉ बनाना चाहिए, लेकिन हमें यहाँ पर पता नहीं है कि ऐसा लॉ क्यों बनाना चाहिए, क्यों बनाना चाहिए ऐसा लॉ, ये हमें पता नहीं है, इसलिए हम ये स्टेटमेंट बी से हम इस पैराग्राफ को स्टार्ट करेंगे। ओके, स्टेटमेंट बी से हम इस पैराग्राफ को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर स्टेटमेंट बी देखो क्या कहता है कि इंडिया में जो रिलीजन है स्पेशली हिंदुइज्म, वो डिसेंट्रलाइज्ड है, वो फैलाया हुआ है। और कोर्ट अगर इस बारे में चिंतित है कि डिवोटीज को, भक्त को चीट किया जा रहा है फ्रॉडस्टर के द्वारा और फ्रॉडस्टर्स भक्त से इजीली पैसा कमा रहा है, तो इसका कोई क्विक सोल्यूशन नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए, ये होने के बाद फ्रॉडस्टर्स कब चीट करते हैं? मंदिर में फ्रॉडस्टर्स जो हैं वो डिवोटीज को चीट करे, कैसे चीट करे, कौन से मंदिर में चीट होता है? जो मंदिर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन द्वारा रन किया जाए, अगर गवर्नमेंट द्वारा कोई रन किया जाए, अगर गवर्नमेंट के अंदर हो तो वो तो चीट नहीं करेगा ना, वो तो पैसा कमाने के बारे में नहीं सोचेगा। तो इसका मतलब आपका फिर नेक्स्ट आपका स्टेटमेंट आ जाता है E, going to a temple run by private management और private trust is a devotee's prerogative, कि प्राइवेट मैनेजमेंट या प्राइवेट ट्रस्ट में, ट्रस्ट वाले मंदिर में जाना तो एक डिवोटी का खुद का चॉइस है। क्यों ऐसा कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ये जो चीटिंग है ना इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि आप डिवोटीज को रोक नहीं सकते हो कि आप उस मंदिर में मत जाओ, वहां पे चीट कर रहा है उस मंदिर में, आप ऐसा नहीं कर सकते, फोर्सफुली आप डिवोटीज को रोक नहीं सकते हो, इसलिए आपका नेक्स्ट आ जाता है ई, ठीक है। उसके बाद देखो दोस्तों, उसके बाद देखो क्या है, ऐसे प्राइवेट मैनेजमेंट और प्राइवेट ट्रस्ट द्वारा आप रन किए हुए टेम्पल में आप जा रहे हो, उसके बाद आप क्या कर रहे हो, उस टेम्पल में जाकर आप डोनेट करते हो, ठीक है। और वो डोनेशन कैसे हो रहा है, आप कैसे उस डोनेशन को दे रहे हो और वो डोनेशन कैसे वो टेम्पल यूज कर रहा है, उससे टैक्स दे रहा है या नहीं दे रहा है, इस पे कोई रोक टोक नहीं है। टैक्स ये लोग मंदिर क्या करता है, टैक्स पे नहीं करता है गवर्नमेंट को, इसलिए आपका आ जाएगा स्टेटमेंट सी, आपका आ जाएगा नेक्स्ट स्टेटमेंट, ठीक है। If Supreme Court is worried about how donations are spent and tax evasion is happening, that is a different matter. देखो इसका मतलब ये है कि देखो आप डिवोटीज को चीटेड होने से तो आप रोक नहीं सकते, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि डिवोटीज प्राइवेट मैनेजमेंट या प्राइवेट ट्रस्ट द्वारा रन किए हुए टेम्पल में जाएगा, वो अपने खुद का डिवोटी का चॉइस है। लेकिन अगर आप इस बात से चिंतित हो कि जो मंदिर है वो टैक्स इवेट कर रहे है, टैक्स पे नहीं कर रहे, तो वो तो अलग बात है, वो तो एक अलग ही टॉपिक हो गया, ये तो चिंतित होने का बात ही है, इसलिए आपका आ जाएगा statement C next statement, okay. उसके बाद देखो क्या है दोस्तों, उसके बाद जैसे कि आपका आ गया बी, आपका आ गया ई, आपका आ गया सी, आपका आ गया, ठीक है, spend is happening, that is a different matter. उसके बाद देखो ये जो टैक्स इवेशन ये मंदिर कर रहा है, ये तो एक चिंता करने वाली ही बात है। मंदिर को इतना पैसा मिल रहा है लेकिन मंदिर क्या कर रहा है, गवर्नमेंट को पैसा नहीं दे रहा है, टैक्स नहीं पे कर रहा है। इसलिए गवर्नमेंट को एक लॉ बनाना चाहिए जिससे कि सारे रिलीजियस इंस्टीट्यूशन अपने आप को स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत रजिस्टर करे और ये इंफॉर्मेशन टैक्स अथॉरिटीज को चला जाए। इसलिए आपका आ जाएगा स्टेटमेंट डी, आपका आ जाएगा नेक्स्ट स्टेटमेंट। उसके बाद देखो क्या बोल रहा है, लेकिन ऐसा इतना तक तो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप ऐसा करना चाहो कि टेम्पल, मॉस्क और चर्च गवर्नमेंट से परमिशन ले अपने आप को बिल्ड करने से पहले, बिल्ड करने, टेम्पल, मॉस्क और चर्च बिल्ड करने से पहले गवर्नमेंट से परमिशन लिया जाए, अगर आप ऐसा चाहो तो ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि इससे क्या हो जाएगा, क्लेम्स ऑफ बायस आ जाएगा। तो आपका आ गया स्टेटमेंट ए, आपका आ गया फाइनल लास्ट स्टेटमेंट, ठीक है। ये आपका आ गया एंटायर आपका Parajumble. नेक्स्ट देखिए दोस्तों, हम एक Word Usage का क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है नॉवल, और यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट में इस वर्ड का सही यूसेज हुआ है। तो पहले तो हम नॉवल का मतलब समझ लेंगे ना, मतलब जान लेंगे, ठीक है। नॉवल का एक मतलब तो होता है दोस्तों स्टोरी बुक, ठीक है। स्टोरी बुक एक मतलब होता है स्टोरी बुक, कहानियों का किताब, ठीक है। और जनरली जो फिक्शन वाले स्टोरी बुक्स होते हैं ना, और जो मोटे मोटे किताब होते हैं कहानी का, उसको हम नॉवल बोलते हैं, ओके। उसके बाद और दूसरा एक मीनिंग होता है दोस्तों, दूसरा एक मीनिंग होता है यूनिक, ठीक है। यूनिक मतलब जो चीज़ आप पहले कहीं भी ना देखे और कहीं भी ना पाया जाए, वैसा यूनिक। या फिर आपका होता है ओरिजिनल, कोई चीज़ यूनिक, ओरिजिनल, गुड, मतलब पॉजिटिव सेंस में ये यूज होता है, ठीक है। हम ऐसा बोलते हैं दोस्तों नॉवल आइडिया। नॉवल आइडिया मतलब बहुत ही यूनिक आइडिया, बहुत ही ओरिजिनल आइडिया, बहुत ही गुड आइडिया, ठीक है, इस मीनिंग के हिसाब से। और मैं एक सेंटेंस आपको बताती हूँ, keeping sheep in the garden is a novel idea to keep the grass short, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि शीप को गार्डन में रखना एक बहुत ही नॉवल आइडिया है, एक बहुत ही यूनिक ओरिजिनल गुड आइडिया है, जिससे कि गार्डन का घास जो है वो छोटा रह पाए, क्योंकि शीप क्या करेगा, घास खा लेगा, ठीक है, ओके। तो देखिए फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं, to make a truly memorable outing try novel combination of classic ingredients और explore lesser known wonder foods. तो इसका मतलब ये है कि एक ट्रूली मेमोरेबल यादगार, मेमोरेबल का मतलब क्या होता है, यादगार, एक ट्रूली यादगार एक आउटिंग के लिए या तो तुम नॉवल कॉम्बिनेशन मतलब unique original good combination of classic ingredients आप सोचो, या फिर आप एक्सप्लोर करो ऐसा खाना जो किस मतलब बहुत कम खाया जाता है, लेसर नोन मतलब लोग जिसको ज़्यादा जानते नहीं हैं, ऐसा कोई खाना तुम एक्सप्लोर करो, ठीक है। तो यहाँ पर तो ये यूसेज बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर नॉवल कॉम्बिनेशन का मतलब कहा जा रहा है यूनिक कॉम्बिनेशन, ठीक है, यूनिक कॉम्बिनेशन, ओके।
तो ये यहाँ पर बिल्कुल सही है। सेकेंड स्टेटमेंट देखते हैं, if you were a novel I wouldn't read you beyond the first page. अगर तुम कोई नॉवल होते तो तुमको मैं एक पेज से ज़्यादा तो मैं तुमको पढ़ती ही नहीं, क्योंकि तुम इतने बोरिंग हो, ठीक है। तो यहाँ पर समझ रहे हो आप नॉवल, यहाँ नॉवल मतलब कहानी का किताब, यहाँ पर भी सही है। थर्ड में देखो, his father who was descended from an old entitled noble family and possessed a small estate was by profession an advocate. उसके पापा जो कि आए हैं, डिसेंडेड मतलब आए हैं एक बहुत ही पुराना अनटाइटल्ड, एंटाइटल्ड नहीं, अनटाइटल्ड नॉवल फैमिली से, बहुत ही पुराना अनटाइटल्ड मतलब जिसका ज़्यादा जान पहचान ना हो, ऐसे फैमिली से आया है। और एक स्मॉल एस्टेट है उसके पापा का, पॉजेस मतलब ओन करते हैं एक स्मॉल एस्टेट। एस्टेट मतलब क्या होता है, लैंड या प्रॉपर्टी टाइप का। वॉज बाय प्रोफेशन, प्रोफेशन में वो एडवोकेट है यानी कि लॉयर है। यहाँ पर देखो नॉवल फैमिली, नॉवल फैमिली क्या होता है दोस्तों, noble family, unique family, family कैसे यूनिक हो सकता है, ओरिजिनल फैमिली नहीं। यहाँ पर जो है दोस्तों, यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा। और एक चीज़ आपका देखो, नॉवल जो है ये बहुत ही एक अच्छे सेंस में, गुड सेंस में यूज होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो फैमिली है ना, ये बहुत ही पुराना एक अनटाइटल्ड फैमिली है, तो यहाँ पर कैसे ये नॉवल अप्लाई होगा, यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा। तो आपका आंसर हो जाएगा 1 and 2। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ये वाला ऑप्शन, बोथ 1 and 2। तो देखिए दोस्तों, ये जितने क्वेश्चंस हैं ना, ये मैंने ग्रेड अप के LIC assistant mains mock test से लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट वर्ड है आपका कोर्स। तो कोर्स का मीनिंग पहले हम समझ लेते हैं। देखिए कोर्स का एक मीनिंग तो आपका है जैसे कि पढ़ाई करने का कोर्स, ठीक है, पढ़ाई करने का कोर्स, या फिर आपका मेडिसिन का कोर्स, ठीक है। हम क्या कैसा बोलते हैं कि आजकल हम ऐसा बोलते हैं कि क्लास 10 का CBSE का कोर्स बहुत टफ होने लगा है आजकल, तो ये है पढ़ाई का कोर्स। फिर हम ऐसा बोलते हैं एंटीबायोटिक का कोर्स हमें कंप्लीट करना चाहिए, ठीक है, तो वो एंटीबायोटिक का मेडिसिन का कोर्स। इसका मतलब कोर्स का यहाँ पर फर्स्ट मीनिंग हो गया प्रोसीडियर, यहाँ पे कोर्स का फर्स्ट मीनिंग हो गया प्रोसीडियर, ठीक है। अब सेकेंड कोर्स का और एक मीनिंग होता है, वो होता है आपका खाना, मील, ठीक है, मील। जैसे कि हम ऐसा बोलते हैं कि मेन कोर्स, मेन कोर्स मतलब जो चावल रोटी खाते हैं उसे हम कहते हैं मेन कोर्स। फिर उसके बाद हम कहते हैं डेजर्ट का कोर्स, इसका मतलब ये सब है मील का कोर्स, ठीक है, parts of the meal, okay. और जो थर्ड मीनिंग एक होता है वो होता है रूट। कोई भी जहाज जो रूट ले उसे हम कहते हैं course, course of the journey, okay, course of the journey, तो इसे हम कहते हैं कोर्स। तो कोर्स के तीन मीनिंग्स है। अब चलिए हम स्टेटमेंट की तरफ चलते हैं। Having the world's reserve currency is a course because it necessitates a willingness to have endless trade deficits. एक मिनट, यहाँ पे क्या हो गया?
तो देखिए दोस्तों, इसका मतलब ये है कि वर्ल्ड का रिजर्व करेंसी रहना, वो having the world's reserve currency रहना एक कुछ है, because it necessitates a willingness to have endless trade deficits, क्योंकि इससे क्या होता है, ये नेसेसिटेट करता है, मैंडेटरी करता है एक विलिंगनेस, एक इच्छा कि हम endless trade deficits, to have endless trade deficits, कि हम हमारे पास एंडलेस ट्रेड डेफिसिट्स हो। तो यहाँ पर ये कोर्स का कोई मतलब ही नहीं बैठता है दोस्तों। Procedure, having the world's reserve currency is a procedure, नहीं, ये रिजर्व करेंसी, वर्ल्ड का रिजर्व करेंसी रहना कोई प्रोसीडियर नहीं है, ठीक है, ये कोई मील भी नहीं है और ये कोई रूट भी नहीं है, तो यहाँ पर ये गलत है। ओके, उसके बाद सेकंड वाला देखिए, he wore a shapeless yellow cap, coarse work clothes and heavy clodhopper shoes. तो यहाँ पर भी देखिए उसने एक शेपलेस येलो कैप पहना है, dash work clothes, coarse work clothes, coarse work procedure work clothes नहीं हो सकता है, मील का पार्ट भी ये नहीं है और कोई रूट भी नहीं है, तो यहाँ पर भी ये मतलब आपका गलत हो जाता है। और स्टेट सेंटेंस वाला 3 देखिए, by the time the fourth course was served I was stuffed to the gills. तो जब तक कि फोर्थ कोर्स सर्व्ड हुआ, तो यहाँ पर कोर्स मील है, ठीक है, मील है, तो फोर्थ कोर्स जब तक सर्व हुआ तब तक मेरा पूरा पेट भर चुका था। स्टफ टू the gills मतलब पूरा पेट भर चुका था, ठीक है। तो फोर्थ कोर्स मतलब सब ऐसा होगा, सूप, उसके बाद स्टार्टर, उसके बाद आपका मेन कोर्स और उसके बाद आपका डेजर्ट, ठीक है, ये सारे कोर्सेस हैं मील का। तो ये कोर्स सर्व हुआ, ये सर्व हुआ, ये सर्व हुआ, थर्ड कोर्स, ये फोर्थ कोर्स डेजर्ट जब सर्व हुआ तब उसका पेट पूरा भर चुका था, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट 3 आपका सही है, तो आपका आंसर हो जाएगा ओनली 3, ठीक है। चलिए, तो नेक्स्ट वर्ड जो है वो है आपका एम्पलीफाई, ठीक है। तो एम्पलीफाई का मतलब क्या होता है ये पहले हम समझ लेते हैं। एम्पलीफाई का मतलब क्या होता है, एक तो एम्पलीफाई का मतलब होता है साउंड इंक्रीज करना, increase the volume, increase the volume, कोई साउंड का वॉल्यूम इंक्रीज करना, ठीक है, एक ये मीनिंग होता है। दूसरा जो मीनिंग होता है वो होता है कोई भी चीज को मैग्नीफाई करना, मतलब बड़ा करना, मैग्नीफाई करना मतलब बड़ा करना, ओके। या फिर कोई भी चीज को ज्यादा इंटेंसिफाई करना मतलब इंटेंस करना, ये दो होता है एम्पलीफाई का मतलब। तो चलिए अब स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट है, foods with sugar और fat seem to trigger cravings that then rewire the brain's pleasure circuitry to amplify that craving. मतलब जिस खाने में शुगर रहता है या फिर फैट रहता है वो क्या करता है, हमारे क्रेविंग्स को ट्रिगर करता है। क्रेविंग्स मतलब क्या होता है, एक्सट्रीम डिजायर, ठीक है, एक्सट्रीम डिजायर मतलब बहुत पावरफुल इच्छा, ठीक है, उसको ट्रिगर करता है। मतलब ट्रिगर मतलब क्या होता है, एक्टिवेट। ओके, मतलब क्या होता है, जो खाने में शुगर होता है वो खाना अगर हम खाए तो वो हमारे एक डिजायर को एक्टिवेट करता है और फिर हमारा ब्रेन का जो सर्किट है वो रिवायर हो जाता है और उस क्रेविंग को, कौन से क्रेविंग को, शुगर क्रेविंग को। क्रेविंग मतलब क्या होता है, एक्सट्रीम डिजायर, हम अभी मैं बताई, तो वो शुगर क्रेविंग जो होता है वो एम्पलीफाई हो जाता है। एम्पलीफाई मतलब इंटेंसिफाई, इंटेंसिफाई हो जाता है। तो जब हम शुगर कोई मीठा खाना खाते हैं तब क्या होता है, हमारा जो क्रेविंग है, जो शुगर का क्रेविंग है वो ट्रिगर्ड हो जाता है। फिर हमारा ब्रेन जो ब्रेन प्लेजर सर्किटरी जो है ब्रेन का, मतलब जिससे कि हमें एंजॉयमेंट हो, प्लेजर हो, वो रिवायर हो जाता है। और तब क्या हो जाता है, हमारा शुगर का जो क्रेविंग है, जो डिजायर है, वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, इंटेंसिफाई हो जाता है। तो ये सेंटेंस वन बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड सेंटेंस देखिए, they successfully resisted pressure from the competitors to amplify prices. इसका मतलब ये है कि वो लोग सक्सेसफुली मतलब सफल तरीके से, सफलता के साथ प्रेशर को रेजिस्ट किया है। रेजिस्ट मतलब क्या होता है, बाधा डालना, प्रेशर को बाधा डाला है, प्रेशर को अपने कंपिटिटर से उन लोग को जो प्रेशर आ रहा था उस पर बाधा डाला है उन्होंने और प्राइस को इंक्रीज किया। लेकिन दोस्तों एम्पलीफाई का मतलब इंक्रीज करना नहीं होता है। आप शायद डिक्शनरी में आप देखोगे लिखा हुआ है इंक्रीज, लेकिन जब आप सेंटेंस में उसको प्रयोग करोगे तब आप प्राइस के साथ एम्पलीफाई नहीं लिख सकते हो, आप नहीं लिख सकते हो इंक्रीज प्राइसेस, ठीक, आप एम्पलीफाई प्राइसेस आप नहीं लिख सकते हो। यहाँ पर आपको लिखना चाहिए टू रेज prices या इंक्रीज प्राइसेस, ठीक है, ओके, इंक्रीज प्राइसेस ज़्यादा सही रहेगा। ओके, तो यहाँ पर ये गलत प्रयोग हो गया क्योंकि एम्पलीफाई का एक्चुअल मीनिंग होता है इंटेंसिफाई करना या मैग्नीफाई करना। प्राइस को आप मैग्नीफाई नहीं कर सकते, इंटेंसिफाई नहीं कर सकते, उसको आप इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। थर्ड सेंटेंस जो है वो है Ruth hesitated uncertain of how to amplify honesty and diplomacy in her answer. Ruth hesitate किया, अनसर्टेन था वो, सर्टेन नहीं था, उसको पता नहीं था कि कैसे ऑनेस्टी और डिप्लोमेसी को उसके आंसर में एम्पलीफाई कर सके। तो यहाँ पे ऑनेस्टी और डिप्लोमेसी को आप कैसे आंसर में एम्पलीफाई करोगे, इंक्रीज कैसे करोगे, ये तो बिल्कुल गलत है। आपको मेंटेन करना है ना, अपने आंसर में आपको ऑनेस्टी और डिप्लोमेसी रखना है, मेंटेन करना है, ठीक है। तो ये भी आपका गलत प्रयोग हो गया। तो आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1, ओनली 1, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है। चलिए अब हम कुछ एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस यहाँ पर कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो ये दो क्वेश्चन जो है, दो एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस मैं करवाऊंगी अब। ये दो क्वेश्चंस ग्रेड अप से है, ठीक है, ग्रेड अप से है, ग्रेड अप का फ्री मॉक टेस्ट से है। Okay, Blender Blender is an professional free open source and an expensive 3D computer graphic software used for creating animated films, art, 3D printed models and video games, who too features an integrated game engine. इसका मतलब पहले सेंटेंस का मतलब समझ लीजिए। ब्लेंडर जो है ये एक प्रोफेशनल फ्री ओपन सोर्स और expensive 3D computer graphic software है। एक्सपेंसिव का मतलब क्या होता है दोस्तों? कॉस्टली या महंगा, ठीक है। Open 3D computer graphic software है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं animated films, art, 3D printed models और वीडियो गेम्स को बनाने के लिए, और ये फीचर करता है एक इंटीग्रेटेड गेम इंजन को, ठीक है। ये है इस सेंटेंस का मतलब। अब देखिए एरर कहाँ पर है दोस्तों, ये यहाँ पर सेंटेंस में देखिए आप, ब्लेंडर is an, देखिए एंड का इस्तेमाल कब होता है ये आप सोच लीजिए। एंड का इस्तेमाल होता है A I O U से पहले, या फिर अगर कोई वर्ड ऐसा हो जिसका प्रोनाउंसिएशन ए आई ओ या यू के जैसा हो, उसे हम उसके आगे हम यूज करते हैं एंड, जैसे कि an umbrella, okay, an egg, यहाँ पे ई भी होगा, A E I O U, okay, an umbrella, an egg, तो उसके आगे हम एन का यूज करते हैं, यानी कि वावल्स के आगे हम एन का यूज करते हैं, या फिर वावल साउंड से आगे हम एन का यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पर पी प्रोफेशनल, ना तो यहाँ पे वावल का साउंड है और ना ही वावल है, ये कॉन्सोनेंट है, इसलिए हम यहाँ पर एन नहीं, हमें यहाँ पर ए यूज करना होगा। और ब्लेंडर एक सिंगुलर है, सिर्फ ब्लेंडर के बारे में कहा गया है जो कि एक सॉफ्टवेयर है, ये सिंगुलर है, इसलिए हम ए का यूज यहाँ पर कर रहे हैं। Okay, is a professional free open source and अब देखिए यहाँ पर और एक प्रॉब्लम है, ये ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं है लेकिन सेंटेंस के मीनिंग में यहाँ पर मिस्टेक है। देखिए यहाँ पर हम एक तरफ तो कह रहे हैं कि कॉस्टली, एक्सपेंसिव, महंगा, दूसरी तरफ हम कह रहे हैं फ्री। कोई भी चीज़ क्या है, साथ में महंगा भी हो सकता है, साथ में फ्री भी हो सकता है, ऐसा पॉसिबल है कभी? अगर हम बोले कि आईफोन, हम ऐसा बोलेंगे कि आईफोन फ्री भी है महंगा भी है, फ्री एक्सपेंसिव नहीं, आईफोन एक्सपेंसिव है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर फ्री का और देखिए यहाँ पर बात यह है कि ये ओपन सोर्स है। ओपन सोर्स जो चीज़ होता है ना, जो चीज़ ओपन सोर्स होता है वो फ्री रहता है, ठीक है, एक्सपेंसिव नहीं रहता है, तो यहाँ पर एक्सपेंसिव नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, Blender is a professional free open source and a 3D computer and 3D computer graphics software used for creating animated films, art, 3D printed models, ठीक है, Models and video games. अब देखिए यहाँ पर हु का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब हु का इस्तेमाल आप कब करते हो ये बताओ। हु का इस्तेमाल आप करते हो कोई भी लिविंग थिंग के सामने, मतलब कोई इंसान के सामने या फिर कोई भी जो चीज़ जीवित हो, कोई पशु के लिए आप हु का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन कोई नॉन लिविंग थिंग के लिए आप हु का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। यहाँ पर आप ब्लेंडर के लिए आप हु का इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ब्लेंडर एक सॉफ्टवेयर है और वो नॉन लिविंग थिंग है, तो यहाँ पर हु का इस्तेमाल नहीं होगा, यहाँ पर आपको विच का इस्तेमाल करना होगा। और फिर यहाँ पर देखो टू का इस्तेमाल किया जा रहा है। टू का मतलब क्या होता है दोस्तों? टू का मतलब होता है ऑल्सो, मतलब ये भी। लेकिन यहाँ पर ये भी कब आप यूज करोगे? जब आप किसी दूसरे चीज के बारे में बोल रहे हो उसके बाद आप बोलोगे ये भी, ठीक है, तब आप टू का इस्तेमाल करोगे। लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ब्लेंडर के बारे में ही कहा जा रहा है, कोई और सब्जेक्ट यहाँ पर है भी नहीं, तो ये इसलिए आप यहाँ पर टू का इस्तेमाल नहीं करोगे। तो सिर्फ आप यहाँ पर लगाओगे which features and integrated game engine. अब देखो यहाँ पर फीचर्स यूज हो रहा है, फीचर्स यूज हो रहा है आपका ब्लेंडर के लिए। ब्लेंडर सिंगुलर है इसलिए आप फीचर्स का इस्तेमाल कर रहे हो। यहाँ अगर ब्लेंडर प्लूरल होता तो आप फीचर यूज करते, क्योंकि ब्लेंडर सिंगुलर है इसलिए आप फीचर्स का इस्तेमाल कर रहे हो, जो कि बिल्कुल सही है। ओके, एंड इंटीग्रेटेड, देखिए इंटीग्रेटेड एक वॉवल है, आई है यहाँ पर, इसलिए आप यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हो एन इंटीग्रेटेड गेम इंजन, जो कि बिल्कुल सही है। तो आपका गलती है पार्ट ए में और आपका गलती है पार्ट 3 में, तो आपका आंसर आ जाएगा 1 and 3, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। अब नेक्स्ट सेंटेंस पे चलिए। नेक्स्ट सेंटेंस है a supernova is a transient astronomical event who occur during the last stellar evolutionary stages of a star's life, either a massive star or a white dwarf whose destruction is marked by one final explosion. ठीक है, इसका मतलब ये है कि सुपरनोवा जो है वो एक ट्रांजिएंट एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है, एक एस्ट्रोनॉमिकल घटना है। ट्रांजिएंट का मतलब क्या होता है दोस्तों? मतलब चेंजिंग, ठीक है। ये इवेंट का मतलब क्या होता है? इवेंट का मतलब होता है कोई घटना, ठीक है, घटना, ओके। तो सुपरनोवा जो है वो एक ट्रांजिएंट, अच्छा ट्रांजिएंट का मतलब चेंजिंग या फिर आपका जो बहुत कम समय के लिए हो रहे, मैं यहाँ पर मतलब लिख देती हूँ, मीनिंग आपका लिख देती हूँ। ट्रांजिएंट का मतलब होता है चेंजिंग या शॉर्ट लिव्ड, जो बहुत कम टाइम के लिए रहे, टेम्पररी भी आप कह सकते हो इसको, ओके। इसे हम कहेंगे ट्रांजिएंट। एक ट्रांजिएंट एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है जो कि कब ऑकर करता है? Last stellar in evolutionary stages of a star's life. एक स्टार एक स्टार का जो लाइफ है उसका लास्ट स्टेलर एवोल्यूशनरी स्टेजेस में ये ऑकर करता है। ये एक सुपरनोवा एक मैसिव स्टार, मैसिव मतलब बहुत बड़ा, एक्सट्रीमली बिग, एक मैसिव स्टार है या फिर एक वाइट ड्वार्फ है, ठीक है। ड्वार्फ मतलब एक्सट्रीमली स्मॉल, ओके, ड्वार्फ है जिसका डिस्ट्रक्शन कब होता है, एक फाइनल एक्सप्लोशन के बाद होता है। एक्सप्लोशन मतलब फटना, ओके, एक फाइनल एक्सप्लोशन के बाद होता है, ओके। ये है सेंटेंस का मतलब। अब यहाँ पर आपको एरर फाइंड आउट करना है। तो देखिए, a supernova is a transient astronomical event, बस एक ही एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट के बारे में कहा जा रहा है और एक ही एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट के बारे में कहा जा रहा है, इसलिए यहाँ पर आप अ का यूज कर रहे हो जो कि बिल्कुल सही है। और यहाँ पर देखो टी है, टी एक कॉन्सोनेंट है, इसलिए आप यहाँ पे ए का यूज करोगे, एन का यूज नहीं करोगे। तो यहाँ पर तो ये बिल्कुल सही है। सुपरनोवा, सुपरनोवा भी एक ही है, सिंगुलर है, इसलिए आप यहाँ पे ए का यूज कर रहे हो जो कि बिल्कुल सही है। और सुपरनोवा सिंगुलर है, इसलिए आप is verb का यूज कर रहे हो जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है। Supernova is a transient astronomical event. अब देखो यहाँ पर आप हु का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो क्योंकि पहले पिछले सेंटेंस में भी मैं बताई कि हु का इस्तेमाल आप लिविंग थिंग्स के लिए करते हो, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए आप नहीं करते हो, ठीक है। इसलिए यहाँ पर हु का इस्तेमाल नहीं होगा, आपका इस्तेमाल होना चाहिए विच, ठीक है। उसके बाद देखो सुपरनोवा एक ट्रांजिएंट एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है जो कि घटता है। कौन घटता है? ये ट्रांजिएंट एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट घटता है। तो यहाँ पर देखिए ये सिंगुलर है, ओके, ये सिंगुलर है, सुपरनोवा सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर आपको सिंगुलर वर्ब चाहिए, लेकिन ऑकर हो जाता है प्लूरल वर्ब, इसलिए यहाँ पे ऑकर नहीं, आपको यूज करना होगा ऑकर्स। तो ये भी यहाँ पे गलत है, ऑकर के जगह पे आपका यूज करना होगा occurs. During the last stellar evolutionary stages of a star's life, either a massive star or a white dwarf whose destruction is marked by one final explosion. तो यहाँ पर देखो ड्यूरिंग the last, during किसके लिए यूज हो रहा है दोस्तों? ड्यूरिंग यूज हो रहा है कि ये लास्ट स्टेलर एवोल्यूशनरी स्टेजेस, इस टाइम के लिए आप ड्यूरिंग का इस्तेमाल कर रहे हो, ये भी बिल्कुल सही है। आइदर अ मैसिव स्टार, या तो एक मैसिव स्टार है, ये भी सिंगुलर है, या फिर एक व्हाइट ड्वार्फ है, ये भी सिंगुलर है, बिल्कुल सही है। हुज डिस्ट्रक्शन is marked, किसका डिस्ट्रक्शन? इस सुपरनोवा का डिस्ट्रक्शन, ये सिंगुलर है इसलिए हम यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, marked by one final explosion. तो बाकी सब पार्ट्स बिल्कुल करेक्ट है, तो आपका एरर है पार्ट 1 में, तो आपका आंसर हो जाएगा ओनली 1।
तो यहीं पर मैं ख़त्म करूंगी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में प्लीज़ लिखिए कि आप और कौन कौन से टॉपिक्स पे, इंग्लिश का कौन कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हैं, या फिर इन जनरल आप कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हैं, ये आप ज़रूर कमेंट्स में लिखिए, मैं उसी टॉपिक्स पर वीडियो लाऊंगी। ओके, तो मैं फिर से मिलूंगी आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। So till then bye.